Hi everyone, welcome back. My name is Galaxy Parmar और आज है हमारा लेक्चर नंबर थ्री जिसमें हम लोग practice set 2.1 को स्टार्ट करने वाले हैं। I hope आपने लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू जरूर देखा होगा। लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू में हमने सारे practice set 2.1 के बेसिक कॉन्सेप्ट्स किए हैं। ओके, तो practice set 2.1 तो देखना बनता है। I hope आप सबने देखा होगा, ठीक है, इसलिए आप लोग लेक्चर नंबर थ्री देख रहे हो, क्योंकि डायरेक्टली लेक्चर नंबर थ्री देखना ना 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 बहुत ही बड़ा गुनाह है। चलो practice set 2.1 स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग पांच से छह क्वेश्चंस कर लेंगे, ठीक है। टोटल टेन क्वेश्चंस है practice set 2.1 में। आज हम लोग फाइव टू सिक्स क्वेश्चन कर लेंगे। Let's see कि कितने क्वेश्चंस होते हैं। तो चलो हम लोग practice set 2.1 स्टार्ट करते हैं और सबसे पहला क्वेश्चन हमारे मोबाइल स्क्रीन के ऊपर ये रहा। तो क्या दिया देखो, identify with reason which of the following are Pythagorean triplet. यानी कि यहाँ पे देखो टोटल सिक्स ट्रिपलेट है हमारे पास। ट्रिपलेट मतलब जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है, ट्रिपलेट मतलब क्या होता है, कलेक्शन ऑफ थ्री नंबर्स, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल हमारे पास सिक्स क्वेश्चंस है। तो यहाँ पे हमको बताना है, यानी कि हमको आइडेंटिफाई करना है कि इसमें से कौन से ट्रिपलेट जो है वो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। तो यहाँ पे देखो ये कॉन्सेप्ट ऑलरेडी हमारा हो चुका है। I hope आपको आइडेंटिफाई करना आता है कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट, अ, क्या होते हैं या कैसे हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। चलो अगर आपको नहीं आता ना, टेंशन मत लो, हम इसको साथ में मिलके सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो फर्स्ट वन है इसको सॉल्व करेंगे। तो चलो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ये हमारा फर्स्ट वन। फर्स्ट वन जो है उसमें जो ट्रिपलेट है वो क्या है, ट्रिपलेट है थ्री फाइव फोर। तो यहाँ पे देखो जैसे कि बहुत लोगों को ऑलरेडी पता है कि थ्री फाइव फोर जो ये ट्रिपलेट है वो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। यस, ये मैंने एग्जांपल भी लिया था जब हमने लेक्चर नंबर वन में पाइथागोरियन ट्रिपलेट देखा था, तब यही वाला एग्जाम्पल मैंने लिया था, राइट। हाँ, जिसने वो लेक्चर देखा है उसको पता होगा। तो ये जो ट्रिपलेट है ना वो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। Yes, this is Pythagorean triplet. लेकिन इसको हम लिखेंगे कैसे, क्योंकि यहाँ पे देखो, यहाँ पे सिर्फ इतना हम लोग लिख के नहीं आ सकते yes it is Pythagorean triplet, नहीं, एग्जाम में हमको इसको एक मेथड से बताना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे देखो लिखा है विथ रीजन, यानी कि हमको रीजन के साथ बताना है कि क्या ये ट्रिपलेट पाइथागोरियन ट्रिपलेट है कि नहीं। तो इसका लिखने का जो फॉर्मेट है वो क्या है, चलो हम देखते हैं। तो इसका सोल्यूशन हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखो आपको क्या करना है, पहले तो ये बताओ कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट मतलब क्या। पाइथागोरियन ट्रिपलेट मतलब क्या कि अगर जो हमारे पास ट्रिपलेट है ना उसमें जो लार्जेस्ट नंबर का स्क्वायर है, ध्यान से सुनना, मैं यहाँ पे आपको उसका डेफिनेशन बता रही हूं। तो जो लार्जेस्ट नंबर है उसका जो स्क्वायर है, उसका जो स्क्वायर है that is equal to sum of square of remaining two numbers. तो इसका मतलब ये समझ जाना कि वो जो ट्रिपलेट है वो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, यानी कि लार्जेस्ट नंबर का जो स्क्वायर है That is equal to what, sum of square of remaining two numbers. इसका मतलब वो ट्रिपलेट पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। लेकिन अगर मान लो कि आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, टेंशन मत लो। देखो यहाँ पे सबसे पहले ये पहला क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगेगा, लेकिन बाकी सब फिर इजी है, फिर आप आराम से कर लेना, ठीक है। यहाँ पे देखो ये जो ट्रिपलेट है दैट इज 3 5 4, इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, मतलब लार्जेस्ट नंबर कौन सा है, 5 है, बरोबर। 5 इज लार्जेस्ट, सबसे बड़ा नंबर। तो हम क्या करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे, तो लार्जेस्ट नंबर का स्क्वायर करेंगे एंड लिखेंगे क्या आया, 5 का स्क्वायर कितना होता है 25, और इसको दे देंगे इक्वेशन नंबर 1। और अभी हमको क्या करना है, नेक्स्ट हमको क्या करना है, जो बाकी के जो दो रिमेनिंग नंबर्स है, बाकी के जो टू रिमेनिंग नंबर्स है, उनका स्क्वायर करके उनको ऐड करना है। ध्यान से सुनो, उनका स्क्वायर करके उनको ऐड करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 3 का स्क्वायर करेंगे और 4 का स्क्वायर करेंगे और फिर इसको हम लोग ऐड करेंगे। ओके, 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर करना है। लेट्स सी कि क्या मिलता है। तो 3 का स्क्वायर होता है 9, 4 का स्क्वायर होता है 16, तो 9 प्लस 16 होता है बच्चा पार्टी 25, और इसको दे देंगे हम इक्वेशन नंबर 2। अब यहाँ पे देखो ये जो इक्वेशन नंबर 1 और 2 है, इसका जो यहाँ पे राइट हैंड साइड में वैल्यूज जो आई वो सेम आई ना। यहाँ पे देखो, यहाँ पे अभी नेक्स्ट हम लोग कैसे लिखेंगे, ऐसे हम लिखेंगे from equation number 1 and 2, equation number 1 and 2 को देखो, इनका राइट हैंड साइड में क्या है जरा मुझे बताओ। यहाँ पे देखो राइट हैंड साइड में क्या है, यहाँ पे 25 है, और इक्वेशन नंबर 2 के राइट हैंड साइड में भी क्या है, 25 है, है ना। इसका मतलब अगर किसी भी दो इक्वेशन का राइट हैंड साइड अगर क्या है इक्वल है, तो मतलब इनका लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल होगा। लेफ्ट हैंड साइड मतलब क्या कि ये जो 5 का स्क्वायर है that is equal to 3 square plus 4 square, ठीक है। तो हम ऐसे लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1 एंड 2 हमको क्या मिला कि जो 5 का स्क्वायर है that is equal to 3 square plus 4 square. जैसे कि आपको खुद को भी पता है कि 5 का स्क्वायर हमको मिला था 25 और 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर भी हमको मिला था 25, इसलिए हमने देखो इनके बीच में इक्वल टू साइन डाली है। मतलब यहाँ पे हमको क्या मिला है, यहाँ पे हमको ये मिला है कि ये जो लार्जेस्ट नंबर का जो स्क्वायर है that is equal to sum of square of remaining two number. तो देयरफॉर ये जो हमारे ट्रिपलेट है वो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो डायरेक्टली ऐसे नहीं लिख देना कि yes it is a Pythagorean triplet, ना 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 ना, हमको वो पूरा स्टेटमेंट भी लिखना है। तो आप बोलोगे यार इतना सब कुछ लिखना पड़ेगा, अरे लिख लो ना, क्या जाता है आपका। तो यहाँ पे देखो अभी हम लोग ऐसे लिखेंगे, हियर ऐसे करके लिख सकते हो, here the square of the largest number is equal to sum of the square of the remaining two number, therefore the triplet is Pythagorean triplet, ठीक है, ऐसे लिखना है। तो चलो मैं फटाफट लिखती हूँ और आपके पास आ जाती हूँ।
तो यहाँ पे देखो आप लोग फाइनली जो स्टेटमेंट है वो आपको क्या लिखना है, the square of the largest number is equal to sum of the squares of the remaining two number. Therefore जो ट्रिपलेट है, यानी कि जो हमारा ट्रिपलेट गिवन है वो ट्रिपलेट लिख लो, वो जो ट्रिपलेट है इज अ पाइथागोरियन ट्रिपलेट, ठीक है। तो ये हमारा एक कंप्लीट सोल्यूशन है। अगर आपको देखो स्कूल, स्कूल में कुछ अलग तरीके से कराया है तो कोई बात नहीं, आपको जो अच्छा लगता है जो जमता है वो आप एग्जाम में लिखना, लेकिन आए, बस मैं ये बोलना चाहती हूँ कि आपको मेथड समझ में आया कि नहीं, कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट क्या होते हैं वो समझा कि नहीं, दैट इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलो एक और एक क्वेश्चन करते हैं, सेकेंड वन। तो यहाँ पे हम इसके नीचे ही सेकेंड वन करेंगे और बाकी के जो क्वेश्चंस है ना वो आप खुद से भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको बता दूंगी कि कैसे किया है, ठीक है। सब कुछ मिलेगा, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो। तो यहाँ पे अभी हम लोग देखो सेकेंड वन करते हैं, ठीक है। सेकेंड वन जो है ना, पहले मैं ये ट्रिपलेट को नीचे लिख देती हूँ। जो हमारा ट्रिपलेट है वो क्या है, दैट इज 4 9 12, ठीक है, ये हमारा ट्रिपलेट है। चलो बताओ अभी यहाँ पे इसका सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे हम लिख देंगे सोल्यूशन। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले, सबसे पहले हम लोग लार्जेस्ट नंबर का स्क्वायर निकालेंगे। तो इनमें लार्जेस्ट कौन है बताओ, लार्जेस्ट मतलब सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, 12 है। तो हम क्या करेंगे, 12 का स्क्वायर निकालेंगे। तो 12 का स्क्वायर क्या होता है बच्चा पार्टी, यस वेरी गुड, 144। इसको इक्वेशन नंबर 1 दे देना है। क्या करना है, इसको इक्वेशन नंबर 1 दे देना है। अब जो बाकी के जो दो रिमेनिंग नंबर्स है, यानी कि बाकी के जो दो नंबर्स है, सीधी बात, बाकी के जो दो नंबर्स है उसको क्या करोगे, स्क्वायर करके ऐड करना है। मतलब अभी हम नेक्स्ट क्या करेंगे, 4 का स्क्वायर लेंगे और 9 का स्क्वायर लेंगे और उनको ऐड करेंगे। लेट्स सी कि ये क्या मिलता है हमको। तो, तो वो सॉरी 4 का स्क्वायर होता है 16 प्लस 9 का स्क्वायर होता है 81। लेट अस ऐड क्या मिलता है, तो फोर, uh, सॉरी 16 प्लस 81 करेंगे तो हमको मिलेगा 97, 97 मिला। तो ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर 2। तो यहाँ पे देखो ये जो इक्वेशन नंबर 1 और 2 है इनके जो वैल्यूज है वो सेम नहीं आए, यानी कि हम बोल सकते हैं कि इक्वेशन नंबर 1 और 2 जो है इनका जो राइट हैंड साइड है वो सेम नहीं है, यानी कि 144 जो है दैट इज नॉट इक्वल टू 97। तो अगर कोई भी दो इक्वेशन का राइट हैंड साइड सेम नहीं है तो मतलब उनका लेफ्ट हैंड साइड भी सेम नहीं होगा। इसका मतलब यहाँ पे हम लिख सकते हैं ऐसे कि फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1 एंड 2, ध्यान से सुनना बच्चा party, from equation number 1 and 2 हमको क्या मिला कि यहाँ पे ये जो 12 का स्क्वायर है, ये जो 12 का स्क्वायर है दैट इज नॉट इक्वल टू, बच्चा नॉट इक्वल टू का साइन लगाना, इक्वल टू का साइन मत लगाना। तो not equal to what, not equal to 4 का स्क्वायर प्लस 9 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर प्लस 9 का स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे देखो ये 12 का स्क्वायर जो है वो मिला था 144 और 4 स्क्वायर प्लस 9 स्क्वायर हमको मिला था 97। तो ये दोनों इक्वल नहीं है, इसलिए यहाँ पे देखो इनके बीच में आया है नॉट इक्वल टू का साइन। अभी यहाँ पे देखो, अभी यहाँ पे क्या होगा कि हम क्या लिखेंगे कि यहाँ पे क्या हुआ है ना, देखो ध्यान से सुनो, यहाँ पे क्या हुआ है कि ये जो लार्जेस्ट नंबर का जो स्क्वायर है that is not equal to sum of square of remaining two numbers. तो इसका मतलब जब नॉट इक्वल टू होता है तो मतलब ये जो ट्रिपलेट है ये हमारे पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है। ओके, ये हमारे क्या है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है। तो इसका जो स्टेटमेंट है वो हम कैसे लिखेंगे, That is very important बच्चा पार्टी। इसका स्टेटमेंट देखो कैसे लिखेंगे, हियर हम हियर लगा के ऐसे लिखेंगे, the square of the largest number. तो यहाँ पे देखो क्या लिखेंगे, the square of the largest number is not equal to, क्या लिखोगे बच्चा party, is not equal to, is equal to मत लिख लेना, ठीक है, is not equal to, is not equal to sum of the square of the remaining two number. Therefore, therefore हम क्या बोलेंगे, देयरफॉर ये जो ट्रिपलेट है, ट्रिपलेट कौन से हमारे 4 9 12, 4 9 12 जो है that is not a Pythagorean triplet, ठीक है, यहाँ पे भी नॉट आएगा, नॉट अ पाइथागोरियन ट्रिपलेट, ठीक है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट लिखना, पाइथागोरस ट्रिपलेट मत लिख देना, पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स, ठीक है। समझ में आया कि नहीं? अगर नहीं समझ में आया देखो फिर से बता देती हूँ। यहाँ पे ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं स्टेटमेंट देखो क्या होगा, अगर कोई ट्रिपलेट पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं होता है ना, तो आपको देखो तीन चीजों का ख्याल रखना है। यहाँ पे आएगा नॉट इक्वल टू, यहाँ पे आएगा नॉट और यहाँ पे आएगा नॉट, यानी कि तीन चीजें जो है वो नॉट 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 में होगी, ठीक है। सबसे पहले ये नॉट इक्वल टू का साइन, फिर यहाँ पे भी नॉट आएगा, क्या लिखेंगे, the square of the largest number is not equal to sum of the squares of the remaining two numbers. Therefore last में फाइनल स्टेटमेंट में भी एक नॉट आएगा कि ये जो ट्रिपलेट है is not a Pythagorean triplet, ठीक है। तीन जगह नॉट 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 होता है। समझ में आया? तो बहुत सिंपल था। चलो अभी हम लोग देखते हैं नेक्स्ट वन। नेक्स्ट वन मैंने ऑलरेडी यहाँ पे आपके सामने लिखा हुआ है ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो, लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन तो जरूर करूंगी, ठीक है, आप टेंशन मत लो। थर्ड वन देखो, हमारे पास जो ट्रिपलेट है वो क्या है, 5 12 13, ये हमारे ट्रिपलेट है। तो सबसे पहला काम क्या करोगे आप, जो लार्जेस्ट नंबर है, ये देखो ये सबसे लार्जेस्ट नंबर है, ये तीनों में से कौन सा सबसे बड़ा नंबर है, 13। तो हमने क्या किया, 13 का स्क्वायर निकाला, 13 का स्क्वायर होता है 169, उसको इक्वेशन नंबर 1 दे दिया। अब हम क्या करेंगे, ये जो बाकी के जो दो नंबर्स है दैट इज 5 एंड 12, हम क्या करेंगे, इनका स्क्वायर करके ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखो इनको स्क्वायर किया पहले तो एंड फिर ऐड किया, मतलब ऐसे लिखना है 5 का स्क्वायर और 12 का स्क्वायर और फिर इनको ऐड करना है। तो क्या मिलेगा, 5 का स्क्वायर होगा 25, देखो यहाँ पे लिखा तो यहाँ पे 25, फिर प्लस 12 का स्क्वायर होगा 144, तो 25 प्लस 144 करोगे ना तो आपको मिलेगा 169। देखो यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख के भी रखा है, ओके। तो ये इक्वेशन नंबर 2। अब देखो इक्वेशन नंबर 1 और 2 जो है इनका देखो राइट हैंड साइड सेम है, यहाँ पे जो आंसर है वो 169 आया, यहाँ पे भी जो आंसर है वो 169 आया। तो अगर किसी दो इक्वेशन का राइट हैंड साइड सेम है तो मतलब इनका ये जो लेफ्ट हैंड साइड है, ये जो लेफ्ट हैंड साइड है वो भी सेम होगा। मतलब फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1 एंड 2 हम क्या लिखेंगे कि 13 का जो स्क्वायर है that is equal to 5 square plus 12 square. तो जब भी ऐसा मिलता है, ऐसा मिलता है मतलब क्या मिलता है कि जो लार्जेस्ट नंबर का जो स्क्वायर है that is equal to sum of square of remaining two numbers, तो मतलब वो जो ट्रिपलेट है that is the Pythagorean triplet. वो क्या हो गए, पाइथागोरियन ट्रिपलेट हो गए। बस यहाँ पे ऐसे लिखना है, here the square of the largest number is is equal to, ठीक है, is equal to sum of square of remaining two numbers, therefore the triplet is Pythagorean triplet. समझ में आया कि नहीं समझ में आया? चलो समझ में आ रहा है तो लाइक कर दो, लाइक तो बनता है यार, लाइक तो करो। चलो समझ में आ रहा है ना, तो वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वो आपको वन वन मार्क्स के लिए, टू टू मार्क्स के लिए एग्जाम में आ सकता है। चलो अब फोर्थ वन, चलो फोर्थ वन एक आप मैं आपके सामने फिर से कर देती हूँ। अगर किसी को कुछ गिना चुना भी डाउट होगा ना वो क्लियर हो जाएगा जब हम ये फोर्थ वन करेंगे तो। चलो फोर्थ वन साथ में करते हैं, ठीक है, सोल्यूशन लिखते हैं। तो यहाँ पे देखो सबसे लार्जेस्ट नंबर कौन सा है बताओ, लार्जेस्ट नंबर है 74, ठीक है, थोड़ा बड़ा नंबर है बट कोई बात नहीं। तो हम क्या करेंगे, 74 का स्क्वायर लेंगे, लेकिन अभी 74 का स्क्वायर क्या होता है वो तो मुझे भी नहीं पता। चलो 74 का स्क्वायर हम फाइंड करते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट प्लस वन ट्वेंटी नाइन, ठीक है, जीरो सेवन फोर जा होगा ट्वेंटी एट, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फिफ्टी फिफ्टी वन, तो यहाँ पे हो गया ये 51, तो ये 6 हो गया, यहाँ पे आ जाएगा 17, 2 3 4 और यहाँ पे 5, यानी कि हमको मिलेगा 5476। अब इसको इक्वेशन नंबर 1 डालना भूलना मत, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये जो बाकी के जो दो नंबर है उनका स्क्वायर करके हम ऐड करेंगे। इसका मतलब क्या होता है कि 24 का स्क्वायर करेंगे, 70 का स्क्वायर करेंगे और इनको ऐड करेंगे। लेट्स सी क्या मिलेगा। 24 का स्क्वायर कितना होता है, 24 का स्क्वायर कितना होता है ये मुझे पता है शायद, आ, ये क्या होता है, क्या होता है मुझे पता है कि नहीं पता है। आ, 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 576 कुछ होता है, 576 होता है। लेट्स सी 576 कुछ होता होगा, ठीक है। प्लस यहाँ पे 70 का स्क्वायर क्या होगा, 70 का स्क्वायर तो भाई इजी है, यहाँ पे देखो 70 का स्क्वायर करना है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये सेवन सेवन का क्या हो जाएगा 49, और ये दो जीरो है तो दो जीरो लगा दो, दैट इज 4900 हो जाएगा, ठीक है। अब ये 4900 और प्लस हम क्या करेंगे यहाँ पे 576, 576 मतलब हमको क्या करना है, ये दोनों को ऐड करना है, ठीक है। तो ये जीरो प्लस सिक्स, सिक्स होगा, जीरो प्लस सेवन सेवन होगा, नाइन प्लस फाइव कितना होगा चौदह, एंड फोर प्लस वन होगा फाइव। दैट इज हमको यहाँ पे क्या मिला फोर, सॉरी 5476, इसको दे देंगे इक्वेशन नंबर 2। तो यहाँ पे देखो अच्छी बात है ना, दोनों वैल्यू सेम मिले, आपने देखा कि नहीं। इक्वेशन नंबर 1 और 2 देखो, इनका जो राइट हैंड साइड है वो सेम है कि नहीं, यस सेम है, दैट इज 5476। तो मतलब कि इनका जो लेफ्ट हैंड साइड होगा ये जो होगा वो भी सेम होगा, राइट। तो यहाँ पे अभी हम लोग ऐसे लिखेंगे कि फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1 एंड 2 हमको क्या मिला कि ये जो 74 का जो स्क्वायर था ना वो किसके इक्वल था, that is equal to 24 square plus 70 square. इसका मतलब जो लार्जेस्ट नंबर का जो स्क्वायर है that is equal to sum of square of remaining two numbers. तो देयरफॉर ये जो ट्रिपलेट है दैट इज पाइथागोरियन ट्रिपलेट। यहाँ पे आपको पूरा वो राम कथा पता है ना, राम कथा पूरा आपको ऐसे लिखना पड़ेगा, ठीक है। Here the square of the largest number is equal to is equal to sum of square of remaining two numbers. फिर लिखेंगे देयरफॉर ये जो ट्रिपलेट है 24, 70, 74 is a Pythagorean triplet, ठीक है। आप वो लिख देना, मैं बार बार नहीं लिखूंगी।
अभी आप लिख सकते हो, ठीक है, इज अ पाइथागोरियन ट्रिपलेट, ठीक है। अभी इतने तो बच्चे नहीं हो, होशियार तो हो ही गए हो, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। चलो अभी आगे बढ़ते हैं, आगे और दो क्वेश्चन है, टोटल सिक्स क्वेश्चन थे, लेकिन अभी मैंने आपके लिए सब कुछ यहाँ पे किया हुआ है, बस मैं अभी जस्ट एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये हमारा ट्रिपलेट है, क्या ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है कि नहीं, लेट्स सी। तो सबसे पहले क्या करोगे, सबसे लार्जेस्ट नंबर का स्क्वायर निकालोगे, तो इसमें लार्जेस्ट नंबर है ट्वेंटी सेवन, तो इसका स्क्वायर निकाला तो हमको मिला सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी नाइन। अब इसको दे देंगे इक्वेशन नंबर वन। फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो बाकी के जो दो नंबर है इनका स्क्वायर करके ऐड करेंगे, तो टेन का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, तो टेन का स्क्वायर हो गया हंड्रेड, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर जो है दैट इज फाइव हंड्रेड एंड सेवेंटी सिक्स। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमको मिलेगा सिक्स हंड्रेड एंड सेवेंटी सिक्स। इसको दे दिया इक्वेशन नंबर टू। तो यहाँ पे देखो इक्वेशन नंबर वन और टू जो है इनका जो राइट हैंड साइड है वो बिल्कुल भी सेम नहीं है। सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी नाइन जो है that is not equal to six hundred and seventy six. तो मतलब अगर कोई दो इक्वेशन का राइट हैंड साइड सेम नहीं है तो मतलब इनका लेफ्ट हैंड साइड भी सेम नहीं होगा। मतलब क्या सेम नहीं होगा कि जो ट्वेंटी सेवन का जो स्क्वायर है that is not equal to, देखो यहाँ पे नॉट इक्वल टू का साइन है, that is not equal to ten का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। मतलब कि अगर ऐसा मिलता है कि लार्जेस्ट नंबर का जो स्क्वायर है that is not equal to sum of square of remaining two numbers, तो देयरफॉर ये जो ट्रिपलेट है that is not a Pythagorean triplet, ठीक है। तीन जगह पे नॉट लगेगा, एक तो ये नॉट इक्वल टू का साइन, एक तो यहाँ पे नॉट लगेगा और एक यहाँ पे नॉट लगेगा, तीन तीन नॉट लगता है, ठीक है। यहाँ पे पूरा स्टेटमेंट भी लिख देना, the square of the largest number is not equal to square of the remaining two number, therefore the triplet is not a Pythagorean triplet. I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलो लास्ट क्वेश्चन करते हैं। ये जो क्वेश्चन है ना वो देखना, जब हमारा Pythagoras theorem ये जो चैप्टर है स्टार्ट हुआ था ना, उसके फर्स्ट पेज में ही अगर आप देखोगे तो ये वाला एग्जाम्पल ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है। ये वाला जो एग्जाम्पल है ना वो हमारे फर्स्ट पेज जहां पे पाइथागोरियन ट्रिपलेट का, अ, डेफिनेशन लिखा है ना, वहां पे ये एग्जाम्पल ऑलरेडी एक्सप्लेन, एक्सप्लेन किया है और ये ट्रिपलेट पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। जैसे कि कैसे सोल्यूशन देखते हैं, सबसे लार्जेस्ट नंबर है सिक्सटी वन, सिक्सटी वन का स्क्वायर करेंगे तो मिलेगा थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी one, ठीक है, आप करके देख सकते हो। इसको इक्वेशन नंबर वन दे देंगे। फिर हम क्या करेंगे, बाकी के जो दो नंबर है इनका स्क्वायर करके इनको ऐड करेंगे, दैट इज इलेवन का स्क्वायर प्लस सिक्सटी का स्क्वायर, इलेवन का स्क्वायर होगा वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन प्लस सिक्सटी का स्क्वायर होगा थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो मिलेगा थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी one. इसको दे देंगे इक्वेशन नंबर टू। फिर from equation number one and two देखो दोनों की वैल्यू सेम आई थी। इक्वेशन नंबर वन में जो वैल्यू आई थी that is three seven two one, equation number two में भी जो वैल्यू आई दैट इज थ्री सेवन टू वन। तो from equation number one and two हमको क्या मिला कि जो लार्जेस्ट नंबर का स्क्वायर है that is equal to sum of square of remaining two numbers, तो देयरफॉर ये जो ट्रिपलेट है that is the Pythagorean triplet. और इसी के साथ हमारा जो क्वेश्चन नंबर वन है वो सॉल्व हो गया।
आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट है कि नहीं। मैं तो आपको बस यही एडवाइस दूंगी कि कुछ ट्रिपलेट जो है, जो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, उनको अपने दिमाग में याद रखो, ताकि अगर एमसीक्यू में ऐसा क्वेश्चन आया तो देखो एमसीक्यू में हमको सॉल्व करके दिखाने की जरूरत नहीं होती है, तो हम डायरेक्टली आइडेंटिफाई करके क्या कर सकते हैं, गेस कर सकते हैं कि कौन सा पाइथागोरियन ट्रिपलेट है और कौन सा नहीं है। ठीक है, तो कुछ ट्रिपलेट याद कर लो, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी लेक्चर नंबर वन में बहुत सारे पाइथागोरियन ट्रिपलेट की लिस्ट दी थी। ओके, चलो ये तो हो गया क्वेश्चन नंबर वन, करते हैं अभी क्वेश्चन नंबर टू। तो चलो अभी हम लोग करते हैं सेकेंड वन। तो यहाँ पे देखो सेकेंड वन क्या दिया है, इन फिगर, यहाँ पे हमारे पास फिगर है, angle M N P is 90 degree. Angle M N P मतलब क्या कि ये जो बीच में लिखा हुआ होता है ना जो लेटर, उस एंगल की बात हो रही है, that is angle N जो है वो 90 डिग्री है। तो जैसे कि आप फिगर में भी देख सकते हो, यहाँ पे देखो ये एंगल एन है, तो यहाँ पे देखो ये 90 डिग्री का सिंबल बना है। ठीक है, तो आगे देखते हैं क्या दिया है कि सेगमेंट एन क्यू जो है that is perpendicular to segment M P, यानी कि यहाँ पे क्या दिया है कि ये जो सेगमेंट एन क्यू, एन क्यू कहाँ पे है, देखो यहाँ पे है, ये देखो ये सेगमेंट एन क्यू है and that is perpendicular to segment M P. तो एम पी कहाँ पे है, ये रहा, देखो ये एम पी है। ठीक है, ये हमारा क्या है, एम पी है। आगे हमको क्या दिया है, एम क्यू दिया है हमको नाइन, लेट्स सी, एम क्यू देखो इधर है, ये यहां से लगा के यहां तक एम क्यू है, ये नाइन है, और यहाँ पे क्यूपी हमको फोर दिया है, तो क्यूपी देखो ये रहा, ये हमारा क्यूपी है, तो क्यूपी हमारे पास है four and we have to find N Q. N Q मतलब ये देखो, ये जो पिंक कलर में दिख रहा है ना, ये हमको फाइंड करना है, that is this is question mark. तो कैसे फाइंड करोगे बताओ? अब ऐसा मत बोलना कि Pythagoras theorem हम यूज करने वाले हैं। अरे क्या करोगे Pythagoras theorem यूज करके, आपको ये एन क्यू मिल जाएगा? हाँ बताओ बताओ थोड़ा सा। नहीं, यहाँ पे देखो, यहाँ पे यूज होने वाला है हमारा थ्योरम ऑफ ज्योमेट्रिक मीन। पता है कि नहीं आपको ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम मैंने पहले भी बताया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। लेक्चर नंबर टू में मैंने इसका पूरा अच्छे से एक्सप्लेनेशन भी दे दिया था। ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम कब यूज करोगे, कैसे यूज करोगे, कैसे पता चलता है, तो इसका इशारा हमको यहाँ पे मिल गया है। देखो मैं आपको बताती हूँ कि ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम कब यूज करना रहता है, मैं इसको थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करती हूँ। जैसे कि मान लो कि हमारे पास क्या होगा, एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा। तो यहाँ पे देखो ये हमारे पास क्या है, सपोज करो ये है हमारा ट्रायंगल एम एन पी और ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है एट एंगल एन, ठीक है, यानी कि एंगल एन 90 डिग्री का होगा। और सपोज करो कि यहाँ पे देखो ये हमारा हाइपोटेनस है, एमपी हमारा क्या है, हाइपोटेनस है, बरोबर। तो ये जो हाइपोटेनस है ना, इसके अपोजिट में देखो एक वर्टेक्स है, दैट इज वर्टेक्स एन। यहां से अगर क्या आ रही है, सपोज करो यहां से अगर हम क्या करते हैं, एक परपेंडिकुलर सेगमेंट ड्रॉ करते हैं ऑन द हाइपोटेनस, तो इसका मतलब समझ जाना कि यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम यूज करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है। नंबर वन हमको एक राइट एंगल ट्रायंगल चाहिए, नंबर टू हमको क्या चाहिए, एक ऐसी सेगमेंट चाहिए जो परपेंडिकुलर किसको है, हाइपोटेनस को है। तो यहाँ पे देखो ये जो एन क्यू है, ये जो यहाँ पे एन क्यू जो सेगमेंट है, एन क्यू जो सेगमेंट है that is perpendicular to MP, और यहाँ पे देखो ये जो एमपी है वो हमारा हाइपोटेनस है।
तो बस आपको ये दिमाग में रखना है कि मे बी यहाँ पे ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम यूज हो सकता है, क्योंकि आपको शायद पता होगा कि ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम हमको क्या बोलता है कि ये जो हमारी परपेंडिकुलर सेगमेंट है दैट इज कौन, एन क्यू, ये जो हमारी परपेंडिकुलर सेगमेंट है that is what, that is geometric mean of the segment into which the hypotenuse is divided. इसका मतलब क्या है कि ये जो हमारी परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर सेगमेंट एनक्यू जो है वो क्या होगी, ज्योमेट्रिक मीन होगी किसकी, एक तो ये वाली सेगमेंट की और एक ये वाले सेगमेंट की, यानी कि NQ is geometric mean, ध्यान से सुनना, NQ is geometric mean of segment, बोलो ऑफ सेगमेंट कौन सा, of segment MQ and segment and segment QP। अब इसका मतलब क्या होता है, इसको हम इक्वेशन के फॉर्म में ऐसे लिखेंगे कि जो एनक्यू का जो स्क्वायर होगा, मतलब ये जो एनक्यू है इसका जो स्क्वायर होगा that is equal to MQ upon QP। क्या होगा, एमक्यू अपॉन नहीं sorry into MQ into QP। तो ये इक्वेशन हमको मिलता है जो सबसे इंपॉर्टेंट है। ये पता है कि नहीं? चलो अगर पता है तो कमेंट सेक्शन में अभी के अभी बताओ कि हाँ हमको ये पता था। तो very good, very good, you are doing very good in this chapter, क्योंकि ये पता होना चाहिए कि ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम कब यूज करते हैं और क्या पता कि ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम यूज करना है। तो देखो यहाँ पे ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम में तीन सेगमेंट काम के हैं, एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये वाला। तो ये तीन में से अगर आपको दो के वैल्यू दिए हैं और आपको बोला कि तीसरा फाइंड करो, मतलब गारंटी के साथ आपको यहाँ पे ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम यूज करना है। जैसे कि यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे हमारे साथ कुछ ऐसा ही हुआ है। यहाँ पे अगर देखोगे तो देखो यहाँ पे एम क्यू हमारे पास है, क्यूपी हमारे पास है और ये एनक्यू जो है, एनक्यू जो है वो क्वेश्चन मार्क है। मतलब डेफिनेटली आप लोग यहाँ पे क्या यूज करोगे, ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम यूज करोगे। ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम अगर किसको नहीं पता है तो बच्चा पार्टी मैंने लेक्चर नंबर टू में बताया है कि ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम क्या होता है, प्लीज उसको एक बार अच्छे से देख लो क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, वो एग्जाम में जरूर उसके रिलेटेड आपको एक ना एक क्वेश्चन दिखेगा। ठीक है, चलो अगर जिसको पता है तो वेरी गुड, अच्छी बात है, आप बहुत अच्छा कर रहे हो। चलो अभी हम इसका सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो सोल्यूशन में सबसे पहले तो आप क्या करोगे, गिवन वाला पार्ट लिखोगे। तो मतलब हम लोग थोड़ा सोल्यूशन है ना गिवन टू फाइंड के फॉर्मेट में लिखते हैं। तो गिवन में बच्चा पार्टी आप क्या लिखोगे, गिवन में ऐसे लिखना कि इन ट्राइंगल एम एन पी, ये जो एंगल एम एन पी है वो क्या है, 90 डिग्री है, ये हमको गिवन है। सेकेंड थिंग हमको और क्या गिवन है कि ये जो एन क्यू है, ये जो सेगमेंट एन क्यू है that is perpendicular to segment MP, और एमपी याद रखना हमारा हाइपोटेनस है ये वाला। और हमको और क्या क्या दिया है कि जो एमक्यू है वो है 9 और क्यूपी जो है वो है 4। और चलो अभी टू फाइंड वाला लिखते हैं हम लोग। टू फाइंड में हमको क्या फाइंड करना है, एनक्यू हमको फाइंड करना है। आ जाते हैं अभी हम लोग सोल्यूशन पे। तो सोल्यूशन कैसे लिखोगे बच्चा, तो सोल्यूशन भी बहुत सिंपल है। ऐसे सोल्यूशन लिखना है आपको कि ये जो फिर से एक बार लिख दो, फिर से यहां से लगा के यहां तक आप फिर से एक बार लिख सकते हो। ठीक है, क्यों लिखना है देखो मैं बताती हूँ।
हम ऐसे लिखेंगे कि in triangle M N P, क्योंकि ये जो एंगल एम एन पी है यानी कि एंगल एन जो है वो है 90 डिग्री। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम में, एक तो ट्राइंगल का राइट एंगल होना, राइट एंगल ट्राइंगल होना, और दूसरा चीज क्या है कि उस राइट एंगल ट्राइंगल में एक ऐसी सेगमेंट होनी चाहिए जो क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी किसको, हाइपोटेनस को, ये कंपलसरी है। तो यहाँ पे अभी हम लिखेंगे कि सेगमेंट एनक्यू जो है that is perpendicular to segment MP यानी कि हाइपोटेनस को। तो अब हम लिखेंगे बाय ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम, या ऐसे भी लिख सकते हो by theorem of geometric mean. क्या लिखोगे, by theorem of geometric mean. देखो एक सोल्यूशन को कैसे लिखते हैं वो मैं बस आपको बहुत अच्छे से समझा रही हूँ। तो by theorem of geometric mean, geometric mean theorem क्या बोलता है कि ये जो परपेंडिकुलर सेगमेंट है दैट इज एनक्यू, उसका जो स्क्वायर होगा that is equal to what, that is equal to ये M Q upon Q P. क्या लिखेंगे, एम क्यू अपॉन ही आ रहा है, सॉरी अपॉन नहीं होगा, इंटू होगा, M Q into Q P. ठीक है, बस अभी वैल्यूज को पुट करो तो एन क्यू फाइंड करना है तो एन क्यू स्क्वायर ऐसे ही रहेगा। एम क्यू अगर देखोगे तो देखो यहाँ पे 9 दिख रहा है तो 9 इंटू क्यू पी, देखो क्यू पी है 4 तो 4, that is N Q square is equal to 9 into 4 कितना होगा, that is equal to 36। लेकिन अभी देखो एन क्यू फाइंड करना और ये स्क्वायर को हटाना है तो स्क्वायर को हटाने के लिए हम क्या करेंगे, स्क्वायर रूट लेंगे, तो ऐसे लिखेंगे taking square root on both side. क्या लिखेंगे, taking square root on both sides. तो जब हम बोथ साइड क्या करेंगे, स्क्वायर रूट लेके, तो ये हो जाएगा square root of N Q square is equal to square root of 36। तो ये स्क्वायर ये square root cancel, that is N Q is equal to square root of 36 होता है 6। आपको प्लस माइनस 6 नहीं लिखना है, सिर्फ 6 लिखना है, क्योंकि एन क्यू एक सेगमेंट है एंड सेगमेंट जो होता है उसका आंसर पॉजिटिव में होता है, इसलिए ठीक है, नेगेटिव नहीं लेना है आपको। तो N Q is equals to 6 units is our answer. समझ में आया ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम कब यूज करोगे ये भी समझ में आया कि नहीं? अगर अभी तक नहीं आ रहा है समझ में कोई बात नहीं, नेक्स्ट आपको और समझ में आ जाएगा। चलो अभी दूसरा क्वेश्चन करते हैं। जैसे कि यहाँ पे भी देखो ये भी हमारा ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम वाला ही क्वेश्चन है, बस यहाँ पे आपको जो फिगर नजर आ रहा है वो थोड़ा थोड़ा सा मतलब क्या होगा कि थोड़ा सा फिगर है ना अलग तरीके से बना बनाया गया है, लेकिन यहाँ पे भी देखना ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम यूज होगा। पहले यहाँ पे हम लोग थर्ड वन का क्वेश्चन रीड करते हैं, क्या दिया है इन फिगर, ये फिगर है एंगल क्यूपीआर देखो 90 डिग्री है, क्यूपीआर मतलब कौन से एंगल की बात हो रही है, पी, जो बीच में लिखा होता है ना उसकी बात हो रही है, ठीक है। तो क्यूपीआर मतलब एंगल पी जो है वो हमारा 90 डिग्री है। देखो यहाँ पे सिंबल भी बनाया हुआ है ये 90 डिग्री का। और क्या लिखा है, सेगमेंट पीएम जो है that is perpendicular to segment QR. तो यहाँ पे देखो ये सेगमेंट पीएम है, ठीक है, थोड़ा सा अच्छे से नहीं बना, इसको हम लोग कुछ इसमें बना देते हैं। देखो यहाँ पे है ना, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये देखो ये सेगमेंट क्यू एम है, ये सेगमेंट क्यू एम है और ये किसको परपेंडिकुलर है, ये परपेंडिकुलर है किसको, क्यू पी को। देखो ये सॉरी क्यू आर को, तो क्यू आर ये रहा, ये देखो मैं अभी पिंक कलर में बना रही हूँ, क्यू आर हमारा ये रहा, ठीक है। तो सेगमेंट पी एम जो है that is perpendicular to Q R. तो यहाँ पे देखो परपेंडिकुलर का सिंबल नहीं बना है तो कोई बात नहीं, हम बना देंगे। तो यहाँ पे देखो मैंने परपेंडिकुलर का सिंबल बना दिया। आगे देखते हैं और क्या दिया है कि Q dash M dash R, इसका मतलब है कि पॉइंट क्यू एम आर जो है वो कोलिनियर है। तो देखो ये पॉइंट क्यू, ये पॉइंट एम और ये आर, ये तीनों पॉइंट्स जो है वो क्या है, कोलिनियर है। आगे देखते हैं और क्या दिया है कि पी एम दस है, यहाँ पे देखो ये पी एम जो है वो टेन है और क्यू एम एट है, तो क्यू एम जो है ये हमारा एट है। हमको क्यू आर फाइंड करना है। क्यू आर मतलब क्यू से लगा के आर पूरा, मतलब यहां से लगा के दिस इज क्वेश्चन मार्क यहां तक क्यू आर पूरा हमको फाइंड करना है। अब कैसे फाइंड करोगे, तो देखो बच्चा यहाँ पे भी ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम यूज होगा, लेकिन आप बोलोगे ऐसे कैसे, ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम में तो एक राइट एंगल ट्रायंगल होना चाहिए और वहां पे एक परपेंडिकुलर सेगमेंट चाहिए जो हाइपोटेनस को परपेंडिकुलर होगी। तो बच्चा देखो यहाँ पे वो दोनों चीज है, यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल है ना, देखो ये जो ये जो हमारा ट्रायंगल है क्यूपीआर, इसको थोड़ा सा इन लोग ने देखो ऐसा बनाया है, ऐसा बनाया है। यहाँ पे देखो ये जो हमारा ट्रायंगल है क्यूपीआर, देखो यहाँ पे है क्यूपीआर, ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है। और कौन से एंगल पे राइट एंगल ट्रायंगल है, तो एंगल क्यू पे। यहाँ पे अगर देखोगे तो ये एंगल, सॉरी एंगल पी पे, एंगल पी देखो ये हमारा 90 डिग्री का एंगल है, ये हमारा 90 डिग्री का एंगल है। देखो यहाँ पे दिया है, यहाँ पे सिंबल देखो ना आप लोग, हाँ ओके। तो ये सबसे पहले तो ये राइट एंगल ट्रायंगल है। अभी अगर ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम यूज करना है तो क्या चाहिए हमको कि एक परपेंडिकुलर सेगमेंट चाहिए जो किसको परपेंडिकुलर होगी, हाइपोटेनस को परपेंडिकुलर होगी। तो इस ट्रायंगल का हाइपो क्या है बताओ, इस ट्रायंगल का हाइपोटेनस है क्यू आर। ये देखो ये हमारा क्यू आर जो है वो हाइपोटेनस है, क्योंकि 90 डिग्री के 90 डिग्री एंगल के अपोजिट में जो साइड होती है, अपोजिट मतलब उसके सामने जो साइड होती है वो हाइपोटेनस है, तो ये हाइपोटेनस है, ठीक है। तो अभी हाइपोटेनस के ऊपर क्या चाहिए हमको, एक परपेंडिकुलर सेगमेंट चाहिए जो कि ऑलरेडी बनी हुई है। देखो यहाँ पे पीएम, पी से यहाँ पे देखो पी से एक परपेंडिकुलर सेगमेंट हम लोग ड्रॉ कर रहे हैं, एंड वो कहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं, ऑन द हाइपोटेनस, हाइपोटेनस के ऊपर। तो ये दिया हुआ है। तो हमारा ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम क्या बोलता है कि ये जो हमारी परपेंडिकुलर सेगमेंट होगी दैट इज पीएम, ये क्या होगी, ज्योमेट्रिक मीन होगी किसकी, of the segment into which hypotenuse is divided. तो हाइपोटेनस किसमें डिवाइड हुआ है, हाइपोटेनस एक तो ये वाले सेगमेंट में डिवाइड हुआ है और हाइपोटेनस ये वाले सेगमेंट में डिवाइड हुआ है। मतलब कि ये जो पीएम है, ये पीएम का जो स्क्वायर होगा, पीएम का स्क्वायर मतलब ये परपेंडिकुलर सेगमेंट का जो स्क्वायर होगा that is equal to what, एक तो होगा क्यूएम Q M into क्या होगा, इनटू होगा एम आर, क्या होगा, एम आर। तो ये इक्वेशन हमको मिल रहा है, ये इक्वेशन मिल रहा है। अगर देखोगे तो ये जो इक्वेशन है इसमें अगर हमारे पास क्या है, सिर्फ दो वैल्यूज भी है ना तो तीसरी मिल जाएगी। जैसे कि हमारे पास पीएम है, देखो पीएम की वैल्यू है और हमारे पास क्यूएम है, क्यूएम है, तो उससे हमको क्या मिल जाएगा, एमआर मिल जाएगा। तो एक बार हमको ये एमआर मिल जाएगा, देखो ये एमआर जो है ना, ये एमआर मिल जाएगा ना, तो उससे हमको क्या मिल जाएगा, फिर ये क्यू से लगा के आर तक भी मिल जाएगा, यानी कि क्यूआर मिल जाएगा, क्योंकि जो क्यूआर है that is nothing but QM plus MR. तो एक बार अगर एमआर मिल गया ना तो हमको क्यूआर जो चाहिए, देखो क्यूआर चाहिए वो भी मिल जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? चलो समझ में आ रहा है तो एक लाइक बनता है यार, तुम लोग लाइक में बहुत कंजूसी करते हो और ये मजा नहीं आता है। तो समझ में आ रहा है कि नहीं बोलो, सच में बोलो कि समझ में आ रहा है कि नहीं। इससे ना क्या होना चाहिए कि आपका जो ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम है ना वो आपको आना चाहिए। अगर उसमें वही नहीं आता है तो ऑब्वियसली दिक्कत होगी, इसलिए बेसिक कॉन्सेप्ट करना जरूरी है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे गिवन लिखेंगे, ठीक है। गिवन क्या लिखोगे, गिवन आपको लग-, लिखना है। अ, एक काम करते हैं, हम डायरेक्टली इसका सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं, ज्यादा टाइम पास, अ, ना होता कि। सोल्यूशन में आप ऐसे लिखना, देखो सोल्यूशन में हम क्या लिखेंगे कि यहाँ पे ये जो ट्रायंगल है that is which triangle, triangle QPR, जो, जो एंगल 90 डिग्री का होता है ना उसको बीच में लिखने का। तो इन ट्रायंगल क्यूपीआर क्या होगा कि एंगल क्यूपीआर जो है वो है 90 डिग्री, एंड हमारे पास क्या है, ये जो सेगमेंट पीएम है that is perpendicular to segment QR. तो यहाँ पे लिखेंगे कि सेगमेंट पीएम जो है that is perpendicular to segment QR. तो देयरफॉर हम लोग लिखेंगे therefore, therefore theorem of geometric mean. तो यहाँ पे लिखेंगे therefore by theorem of geometric mean, ठीक है, लिखेंगे by theorem of geometric mean. तो I hope आपको अभी ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम आता होगा, by theorem of geometric mean. लेकिन अभी देखो अगर तक अभी तक आपको नहीं समझा है ना तो मैं फिर से बता देती हूँ। तो थ्योरम ऑफ ज्योमेट्रिक मीन क्या बोलता है कि ये जो हमारी परपेंडिकुलर सेगमेंट है, जो किसको परपेंडिकुलर है, हाइपोटेनस को परपेंडिकुलर है, तो ये जो परपेंडिकुलर सेगमेंट है ना इसका जो स्क्वायर होगा that is equal to, that is equal to what, that is equal to Q M into M R, ठीक है, क्या होगा Q M into M R, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है ना ज्योमेट्रिक मीन थ्योरम कि ये जो परपेंडिकुलर सेगमेंट है that is geometric mean of the segment into which the hypotenuse is divided. और हाइपोटेनस के जो टुकड़े हुए हैं वो कौन से दो सेगमेंट में टुकड़े हुए हैं, एक क्यूएम और एक एमआर। इसलिए ये जो हमारी सेगमेंट है PM that is geometric mean of QM and M R. I hope अभी आपको समझा होगा। Let us put the value. यहाँ पे देखो वैल्यूज को पुट करेंगे ना तो डायरेक्टली क्यू आर नहीं मिलेगा, क्यू आर नहीं मिलेगा, पहले हमको एम आर मिलेगा। जब एक बार हमको एम आर मिल जाएगा ना उसके बाद हम क्यू आर निकालेंगे, ठीक है। तो पी एम हमारे पास है 10, तो पी एम 10 है तो 10 का स्क्वायर होगा क्योंकि स्क्वायर है, is equals to Q M, Q M 8 है तो 8 लिखेंगे, इंटू एम आर हम फाइंड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो 10 का स्क्वायर होगा 100 और ये मल्टीप्लाई में 8 है, यहाँ पे आ जाएगा डिवाइड में 8 is equals to M R.
अब चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो इसको हम सॉल्व करेंगे, टू से डिवाइड करते हैं, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू जीरो जा जीरो, ठीक है। फिर आ जाता है अगेन हम लोग टू से करेंगे, टू टू जा फोर, तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा टू टू जा फोर, वन बचेगा, टू फाइव जा टेन, ओके। तो यहाँ पे अभी ट्वेंटी फाइव का हाफ करेंगे तो ट्वेंटी फाइव का हाफ कितना होता है, यानी कि ट्वेंटी फाइव डिवाइड बाई टू करेंगे तो हमको मिलेगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ट्वेल्व पॉइंट फाइव मिलेगा। मतलब यहाँ पे आंसर है twelve point five is equal to M R. That is, that is हमको क्या मिल गया कि एम आर जो है दैट इज ट्वेल्व पॉइंट फाइव। लेकिन हमको एम आर नहीं निकालना है, एम आर नहीं निकालना है, हमको क्यू आर निकालना है। क्यू से लगा के ये जो पूरा आर तक है ना वो निकालना है। तो वो कैसे मिलेगा, तो बड़ा सिंपल है। हम अभी यहाँ पे लिखेंगे कि जो क्यू आर है ना दैट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, Q M plus M R, है ना। क्या हो जाएगा, Q M plus M R, यानी कि ये देखो ये Q M plus M R करेंगे ना तो हमको मिल जाएगा क्यू से लगा के पूरा आर। तो Q R is equal to Q M plus M R. What will be the reason? Reason ये होगा कि point Q, point M, point R जो है वो कोलिनियर है, ये कोलिनियर की कंडीशन है, ठीक है। चलो वैल्यूज को पुट करते हैं तो क्यू आर ऐसे ही रहेगा, that is equal to Q M कितना है बच्चा, क्यू एम तो हमको एट दिया हुआ है, प्लस एम आर कितना है, एम आर है ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो लिखेंगे ट्वेल्व पॉइंट फाइव। लेकिन यहाँ पे देखो बच्चा, यहाँ पे बहुत लोग इन, इन दोनों को एडिशन करने में यानी कि प्लस करने में बहुत मिस्टेक करेंगे। जैसे कि हम क्या करेंगे, पहले ट्वेल्व पॉइंट फाइव लिख देते हैं, ट्वेल्व पॉइंट फाइव। कुछ बच्चे क्या करेंगे, प्लस एट करना है ना, ना प्लस एट यहाँ पे लिख देंगे और वो जो ऐड करेंगे ना वो आंसर आएगा वो गलत हो जाएगा। यहाँ पे आपने ये एट लिखा ना, यही चीज गलत लिख रहे हो। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि ऐसे नहीं होता है। हम क्या करेंगे, एट को डेसिमल पॉइंट में कन्वर्ट करेंगे, तो एट को हम लिख सकते हैं एट पॉइंट जीरो, ठीक है, एट बोलो या एट पॉइंट जीरो बोलो एक ही बात है। अब हम क्या करेंगे, ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव के नीचे एट लिखना है ना, तो सबसे पहले पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखो। उसके बाद यहाँ पे देखो पॉइंट के इस तरफ है एट, तो इस तरफ एट होगा, पॉइंट के इस तरफ है जीरो, तो यहाँ पे जीरो होगा। अब ऐड करो, पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए, याद रखना। ये फाइव प्लस जीरो होगा, फाइव, फाइव पॉइंट के नीचे पॉइंट, एट प्लस टू या टू प्लस एट होगा टेन, और यहाँ पे वन प्लस वन होगा टू, यानी कि twenty point five is the, is the answer. तो twenty point five is the answer. तो क्यू आर की वैल्यू मिली है ट्वेंटी पॉइंट फाइव यूनिट्स। समझ में आया कि नहीं? चलो समझ में आया तो एक लाइक कर लो यार, मजा आ जाएगा। फिर हम करते हैं फोर्थ वन। तो चलो अभी हम लोग करते हैं फोर्थ वन। तो यहाँ पे देखो फोर्थ वन क्या है, लेट्स सी कि फोर्थ वन कितने लोगों को आता है। अगर आपको तुरंत समझ में आ जाएगा ना कि इसमें क्या कॉन्सेप्ट यूज होने वाला है तो फटाक से मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। लेट्स सी क्या दिया है। तो यहाँ पे देखो क्या दिया है, सी फिगर, यहाँ पे ये फिगर है, क्या दिया है, फाइंड आरपी एंड पीएस। तो हमको क्या करना है, आरपी और पीएस निकालना है। तो आरपी जरा सा देखते हैं कहाँ पे है। तो यहाँ पे देखो ये हमारा क्या है, आरपी है, this is our RP. And let's see कि पीएस कहाँ पे है। तो पीएस हमारा ये है, ठीक है, पीएस ओके ऊपर है, ये देखो ये हमारा पीएस है, दिस इज पीएस।
समझ में आया पीएस कहाँ पे है? ठीक है, तो अभी और देखो आगे क्या दिया है कि find RP and PS using the information given in triangle PSR। यानी कि आपको क्या करना है, ये फिगर को देखना है, इसमें जो इंफॉर्मेशन दी है उसको यूज करो और आपको आरपी और एसपी या पीएस निकालना है। ठीक है, आरपी एंड पीएस हमको निकालना है। तो चलो निकालते हैं, सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो let's see कि हमारे पास इस ट्राइंगल में क्या क्या है। तो यहाँ पे देखो ये जो ट्राइंगल है that is in triangle PSR। ठीक है, क्या लिखेंगे, इन ट्राइंगल पीएसआर हमारे पास नंबर वन क्या है कि ये जो एंगल एस है, यहाँ पे देखो ये एंगल एस जो है वो क्या है, 90 डिग्री है। ये 90 डिग्री का सिंबल है, राइट। तो एंगल एस जो है वो 90 डिग्री है, that is हम यहाँ पे लिख देंगे कि एंगल एस जो है that is 90 degree. और यहाँ पे देखो हमारे पास क्या है, ये जो एंगल पी है ना, ये जो एंगल पी है ये हमारे पास क्या है, 30 डिग्री है। क्या है ये हमारे पास, 30 डिग्री है। तो ये देखो यहाँ पे 30 डिग्री दिया, तो एंगल पी जो है वो है हमारे पास 30 डिग्री। ठीक है, अगर आप और आगे देखोगे तो हमारे पास एसआर दिया है। एसआर जो है ये सेगमेंट है और सेगमेंट का लेंथ होता है, तो एसआर जो है वो हमारे पास है 6। तो अभी चलो बताओ कि यहाँ पे कौन सा कॉन्सेप्ट यूज होगा आपके दिमाग के, आपका दिमाग में मतलब कौन से डायरेक्शन में आपको लेके जा रहा है बताओ। तो यहाँ पे देखो बहुत सिंपल है, यहाँ पे कॉन्सेप्ट जो यूज होने वाला है that is thirty, 30 degree, 60 degree, 90 degree triangle theorem use होने वाला है। यस, वेरी गुड, जिसने ये समझ लिया वो जिंगा लाला। क्या क्या यूज हो गया, property of 30 degree, 60 degree, 90 degree triangle पता होगा ना। लेकिन बहुत लोग क्या बोलेंगे कि ये प्रॉपर्टी तो हम कब यूज करते हैं, जब जो ट्राइंगल है ना उसमें एक एंगल 90 होना चाहिए और एक एंगल क्या होना चाहिए, 30 होना चाहिए और दू-, और क्या होना चाहिए, 60 डिग्री वाला एंगल होना चाहिए। तो बहुत लोग बोलेंगे कि ये जो ट्राइंगल है उसमें 60 डिग्री एंगल कहाँ दिया है, तो हम कैसे यूज कर सकते हैं। अरे बट बेवकूफ, आपको ये पता नहीं है क्या कि अगर मान लो एक ट्राइंगल है, इसमें एक एंगल क्या है 90 डिग्री है, दूसरा एंगल 30 डिग्री है, तो ये जो रिमेनिंग एंगल होगा ना, ये जो रिमेनिंग एंगल है that is angle are, ये पक्का 60 डिग्री होगा। अब आप बोलोगे ऐसा कैसा, तो मैं बताती हूँ ना, because we know that sum of all the angles of a triangle is 180 degree. तो ये वाली प्रॉपर्टी यूज करके हम ये एंगल are को 30 डिग्री दिखा देंगे और फिर ये वाला जो हमारा थ्योरम है वो यूज कर लेंगे, चलेगा? ठीक है, चलो अब कैसे दिखाएँगे इसको 60 डिग्री, तो बहुत सिंपल है। हम क्या लिखेंगे देखो, हम यहाँ पे लिखेंगे, वैसे तो ऑलरेडी लिख दिया है, in triangle P S R angle S है हमारे पास 90 डिग्री, एंगल पी है 30 डिग्री। अब एंगल are क्या करेंगे हम लोग निकालेंगे। तो we know that कि अगर एक ट्राइंगल है उसके सारे एंगल्स को अगर हम क्या करेंगे, जोड़ लेंगे, जोड़ लेंगे मतलब क्या, ऐड कर लेंगे, that is angle S, uh, sorry angle P plus angle S plus angle R is equal to होगा 180 डिग्री। रीजन क्या लिखोगे, तो रीजन आपको लिखना है sum of all the angles of a triangle is 180 degree. ठीक है, रीजन जो लिखना है वो मैं फटाफट लिख देती हूँ।
तो यहाँ पे देखो मैंने रीजन लिख दिया है, sum of measures of all of all angles of a triangle is 180 degree, ठीक है। Now let us put the value. तो एंगल पी जो है वो हमारे पास है 30 डिग्री, तो इसके नीचे हम लोग लिखेंगे 30 डिग्री प्लस एंगल एस हमारे पास 90 डिग्री है और प्लस एंगल आर हमको फाइंड करना है, that is equal to 180 degree. तो यहाँ पे 30 प्लस 90 करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, कितना मिलेगा, कितना मिलेगा, नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, हाँ 120 मिलेगा, ठीक है। और फिर प्लस हो जाएगा ये angle R, that is equal to 180 degree. तो यहाँ पे एंगल आर निकालना है तो हम क्या करेंगे, ये प्लस 120 जो है उसको यहाँ पे शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा minus 120 degree, that is angle R जो है वो क्या हो जाएगा, 180 माइनस 120 करो, कितना मिलेगा, 60 डिग्री मिलेगा। मतलब मिल गया कि नहीं, एंगल आर मिल गया कि नहीं 60 डिग्री। हाँ, तो अब बोलना मत कि यार एंगल आर कहाँ से हमको 60 डिग्री मिलेगा, तो मिल गया। तो मतलब हम बोल सकते हैं, हम देयरफॉर ये कंक्लूड कर सकते हैं कि ये जो ट्राइंगल है पी एस आर, ये जो ट्राइंगल है that is 30 degree, 60 degree, 90 degree triangle. ये जो ट्राइंगल है ये है 30 60 90 ट्राइंगल। तो अभी हम ये प्रॉपर्टी यूज करेंगे, कौन सी प्रॉपर्टी, तो देखो बताती हूँ। देयरफॉर हम लिखेंगे by property of, by property of 30 60 90 triangle, by property of 30 degree, 60 degree, 90 degree triangle. तो ये प्रॉपर्टी याद करो कि ये प्रॉपर्टी क्या था, जरा बताओ। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम क्या यूज करेंगे, बहुत सिंपल है, जो गिवन वाली साइड होती है ना उसको देखो, गिवन कौन है, ये एस आर गिवन है, एस आर कितना दिया है, 6 दिया है, और ये वाली जो साइड है वो कौन से एंगल की अपोजिट साइड है, ध्यान से सुनो, जो मैं बोल रही हूँ ना उसको थोड़ा सा कान खोल के सुनो। मैंने क्या बोला कि एस आर गिवन है, तो हमेशा याद रखना कि कभी भी हमको गिवन से स्टार्ट करना है, जो गिवन है ना वही हमको दिलाएगा कुछ ना कुछ। तो गिवन है S R and that is 6, तो ये जो साइड है वो कौन से एंगल की अपोजिट साइड है, तो यहाँ पे देखो ये जो 30 डिग्री का एंगल है इसकी अपोजिट साइड है एस आर, ठीक है, और वो हमारे पास है। तो हम कौन सा कॉन्सेप्ट यूज करेंगे सबसे पहला, वो वाला, कौन सा वाला, कि side opposite to 30 degree angle is half of hypotenuse. लेकिन आप सब बोलोगे कि 30 डिग्री के अपोजिट में जो साइड है वो तो हमारे पास ऑलरेडी है, तो हम वो कॉन्सेप्ट क्यों यूज करेंगे, हम वो कॉन्सेप्ट इसलिए यूज करेंगे ताकि हमको ये जो हाइपोटेनस है ना वो मिल जाए। यस, तो यहाँ पे देखो थोड़ा टेक्निक को समझो, हमको गिवन है ये वाली साइड और ये जो साइड है वो कौन से एंगल की अपोजिट साइड है, 30 डिग्री एंगल के अपोजिट वाली साइड है। तो हम कॉन्सेप्ट यूज करेंगे side opposite to 30 degree angle वाला। तो we know that, हमको क्या पता है कि साइड, यहाँ पे देखो कॉन्सेप्ट लिख देती हूँ, side opposite to 30 degree angle 30 degree angle is equal to half of hypotenuse, ठीक है। ये आपको नहीं लिखना है, आप टेंशन मत लो, जो मैं येलो कलर में लिख रही हूँ ना वो मत लिखो आप, ठीक है। तो चलो आप ही बताओ कि 30 डिग्री एंगल के अपोजिट में साइड कौन सी है, ये एस आर, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग S R and that is equal to half of hypotenuse. Hypotenuse कौन है हमारा, हाइपोटेनस देखो यहाँ पे है आरपी, क्या है आरपी, तो हम लिखेंगे यहाँ पे आरपी। अब वैल्यूज को पुट करो तो एस आर हमारे पास देखो एस आर कितना है, 6 है, तो इसके नीचे हम 6 लिखेंगे, एस आर के नीचे 6 लिखेंगे, that is equal to half of ये आरपी। आरपी देखो याद करो हमको फाइंड करना था, बरोबर। अब देखो क्या करेंगे, ये जो 2 यहाँ पे डिवाइड में है ये इस तरफ शिफ्ट होगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, दैट इज ये हो जाएगा 6 into two and that is equal to क्या हो जाएगा 1 इंटू आरपी, क्या हो जाएगा आरपी हो जाएगा। तो सिक्स टू हो जाएगा twelve, that is twelve is equal to RP. तो देयरफॉर हमको मिल गया कि आरपी जो है वो है ट्वेल्व। क्लियर है, समझा? तो देखो एक मिल गया हमको, क्या मिल गया, आरपी मिल गया, आरपी हमको मिल गया है ट्वेल्व। तो यहाँ पे देखो ये फाइंड करना था ना आरपी, ये हमको ट्वेल्व मिल गया। And what about PS, PS कैसे निकालेंगे, तो पीएस बड़ा ही सिंपल है। लेट्स सी कि पीएस जो है वो कौन से एंगल की अपोजिट साइड है, तो वो 60 डिग्री एंगल के अपोजिट वाली साइड होगी। देखो अब हम देखेंगे कि पीएस, तो पीएस है बच्चा पार्टी यहाँ पे, ये देखो ये है हमारा पीएस, तो ये पीएस जो है वो कौन से एंगल की अपोजिट साइड है बताओ। तो यहाँ पे देखो इसके अपोजिट में देखो ये जो साइड है ना उसके अपोजिट में देखो कौन सा एंगल है, 60 डिग्री वाला एंगल है ना। तो 60 डिग्री एंगल के अपोजिट में जो साइड है वो है पीएस। तो हमको क्या पता है, ये जो कॉन्सेप्ट है याद करो, ये प्रॉपर्टी को याद करो कि side opposite to 60 degree angle जो होती है that is root three upon two times the hypotenuse. तो यहाँ पे देखो ये 60 डिग्री एंगल है, इसके अपोजिट में साइड कौन सी है, ये वाली, दैट इज पीएस। तो पीएस जो होगा that is equal to root three upon two times the hypotenuse, और हाइपोटेनस क्या है हमारा, ये आरपी, ये हाइपोटेनस है, राइट, याद है ना, हाँ ये हाइपोटेनस है, दैट इज आरपी। अब देखो अभी हमको ताजा ताजा फ्रेशली फ्रेशली हमको आरपी मिला है, दैट इज ट्वेल्व, तो बहुत अच्छी बात है। अब हम ये ट्वेल्व की वैल्यू क्या करेंगे, यहाँ पे पुट कर देंगे, that is PS is equal to root three upon two into RP, अभी हमको मिला ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, दैट इज हमको मिल गया PS is equal to six. देखो ये, ये ऐसा है root three into six, root three into six मतलब क्या हो जाएगा, सिक्स रूट थ्री हो जाएगा। पहले हम क्या करते हैं, रैशनल नंबर लिखते हैं और फिर हम लोग इरेशनल नंबर लिखते हैं, ठीक है। तो क्योंकि ये रैशनल इरेशनल नंबर कभी भी मल्टीप्लाई नहीं हो सकते, लेकिन इनको एक लिखने का तरीका होता है कि रूट थ्री इंटू सिक्स है ना, तो हम लिखेंगे इसको सिक्स रूट थ्री, तो पीएस हमको मिल गया सिक्स रूट थ्री। समझ में आया, समझ में आया कि नहीं? बहुत इजी है, ज्यादा हार्ड नहीं है। सबसे पहले तो हमने क्या किया, ये जो एंगल है देखो एक शॉर्टकट में, अरे यार कुछ ज्यादा ही रफ हो गया, एक मिनट, हाँ सबसे पहले तो हमने क्या दिखाया कि ये जो हमारा एंगल है वो क्या है, 60 डिग्री का एंगल है। फिर हमने क्या बोला कि ये देखो, ये जो गिवन वाली साइड होती है वो कमाल की साइड होती है। ये जो साइड है वो किसकी अपोजिट साइड है, एंगल 30 डिग्री की अपोजिट साइड है। तो we know that कि 30 डिग्री के अपोजिट में जो साइड होती है that is half of hypotenuse. ये जो साइड है ना वो हाइपोटेनस की हाफ होनी चाहिए। तो मतलब अगर ये 6 है तो लॉजिक लगाओ कि जो हाइपोटेनस है वो 12 होगा। 12 क्यों होगा, क्योंकि ये वाली साइड हाइपोटेनस की हाफ होनी चाहिए। तो, अ, 6 जो है वो किसका हाफ होता है, 12 का ना, तो इसलिए हाइपोटेनस हमको 12 मिला, that is RP. देखो हमको 12 मिला। और जब आरपी मिल गया तो हमने क्या किया, फिर एसपी भी निकाल दिया। एसपी जो है वो कैसे निकाला, अ, side opposite to third, sorry, side opposite to 60 degree वाला कॉन्सेप्ट करके ये निकाला। तो ये जो पार्ट है ना आपको, ये जो है वो आपको लिखना है इसके नीचे, ठीक है। इसके नीचे आप लोग कंटिन्यू करना, यहाँ पे नीचे कंटिन्यू करना आप लोग, ठीक है। मैंने ऊपर ही कर दिया, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलो अभी आज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं, that is fifth one, जो एक्टिविटी के फॉर्म में होगा और बहुत जल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पे देखते हैं फिफ्थ वन हमको क्या दिया है। तो यहाँ पे बोला है For finding AB and BC with the help of the information given in figure, complete the following activity. मतलब हमको क्या करना है, AB और BC निकालना है। तो बहुत सिंपल है, let's see AB और BC कहाँ पे है। तो यहाँ पे देखो ये है हमारा AB, आप जैसे कि देख सकते हो ये हमारा AB है और हमारा BC कहाँ पे है, ये रहा, ये हमारा क्या है, BC है, ठीक है, ये BC है और ये हमारा AB है। तो ये दोनों को हमको फाइंड करना है। और अगर आपने नोटिस किया है क्या, यहाँ पे अगर फिगर में देखोगे तो देखो यहाँ पे है ना कुछ ऐसे है ना सिंबल बना है, यहाँ पे डबल डैश बना है और यहाँ पे भी डबल डैश बना है। ये डबल डैश का मतलब ये है कि ए बी और बी सी जो है वो दोनों ही क्या है, इक्वल है, ये दोनों इक्वल है। मतलब इस ट्राइंगल के दोनों जो साइड है, दो साइड है वो इक्वल है, that is A B और बी सी। और ये जो ट्राइंगल है वो क्या है, राइट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है। Let's see आगे क्या दिया है, देखो यहाँ पे हम, यहाँ पे क्या दिया है, A B is equal to B C. यहाँ पे देखो ए बी और बी सी इक्वल है। इसका रीजन क्या होगा, तो इसका रीजन क्या होगा बच्चा, गिवन होगा। गिवन क्यों होगा, क्योंकि ये फिगर में देख के हमको पता चल रहा है कि ए बी और बी सी इक्वल है ये वाले मार्किंग से, इसलिए यहाँ पे रीजन में आएगा गिवन, समझा ये, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या बोला है, देयरफॉर ये जो एंगल बी ए सी है वो कितना होगा, चलो बताओ। तो एंगल बी ए सी मतलब कौन सा एंगल, बी ए सी मतलब ये वाला एंगल। तो बच्चा पार्टी आपको बताना है कि ये एंगल कितना होगा। अब आप बोलोगे यार हमको कैसे पता ये एंगल कितना होगा, तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो एंगल है ना बच्चा पार्टी वो होगा 45 डिग्री, 45 डिग्री का एंगल होगा। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे 45 डिग्री। बट आप बोलोगे यार हमको कैसे पता ये 45 डिग्री का एंगल है, तो मैं आपको देखो एक, एक इंफॉर्मेशन देती हूँ। मान लो कि हमारे पास क्या है, एक ट्राइंगल है, ध्यान से सुनना, बहुत इंपो-, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। सपोज करो हमारे पास एक ट्राइंगल है और ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है, that is triangle, suppose करो एबीसी नाम लिया है तो हम भी एबीसी ले लेते हैं, ये हमारा राइट एंगल ट्राइंगल है। और इस राइट एंगल ट्राइंगल के जो दो परपेंडिकुलर साइड्स होते हैं, कौन से परपेंडिकुलर साइड्स, दो परपेंडिकुलर साइड्स होते हैं ना, कौन से, ये ए बी और BC ये हमारे परपेंडिकुलर साइड्स है। और अगर ये जो दोनों परपेंडिकुलर साइड्स क्या है, अगर इक्वल है ना, तो इसका इसका मतलब मान लेना कि वो जो ट्राइंगल है ना वो हमारा 45 degree 45 degree 90 degree triangle है। यस, ये हमारा कौन सा ट्राइंगल है, 45 degree 45 degree 90 degree triangle है। क्योंकि देखो ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है, इसके जो दो परपेंडिकुलर साइड्स है, मतलब ये वाली साइड ए बी और बी सी, ये कॉन्ग्रेंट है। इसका मतलब ये हमारा क्या होगा, 45 degree 45 degree 90 degree triangle. इसका मतलब इसमें क्या होगा, ये जो एंगल ए है ये 45 डिग्री होगा और एंगल सी भी क्या होगा, 45 डिग्री होगा। सिंपल सी बात। इसलिए यहाँ पे लिखा है एंगल बी ए सी जो होगा वो 45 डिग्री होगा, ठीक है। अब जैसे कि और यहाँ पे देखो अगर सिंपल सी भाषा में बोलूं तो एंगल सी भी हमारा क्या होगा, 45 डिग्री होगा। एंड आपको तो पता ही होगा कि 45 degree 45 degree 90 degree triangle theorem, यानी कि वो जो प्रॉपर्टी है वो हमको क्या बोलता है कि ये 45 डिग्री एंगल्स जो है इनके अपोजिट में जो साइड्स हो गए that is equal to one upon root two times the hypotenuse. तो यहाँ पे देखो ये जो हमारा 45 डिग्री का एंगल है दैट इज एंगल सी, इसके अपोजिट में कौन सी साइड है, इसके अपोजिट में साइड है ए बी, ओके। और ये जो हमारा 45 डिग्री का एंगल है दैट इज एंगल ए, इसके अपोजिट में कौन सी साइड है, इसके अपोजिट में साइड है बीसी। तो ये दोनों साइड ऑब्वियसली इक्वल हो गए and that will be equal to what, one upon root two into hypotenuse. Hypotenuse क्या है, हाइपोटेनस है एसी, तो यहाँ पे आ जाएगा एसी। तो यहाँ पे देखो ये हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा। यहाँ पे क्या लिखा है देखो, A B is equal to B C and that is equal to one upon root two into hypo. ये हमारा क्या है, हाइपो है, समझा आपको। Now let us put the value that is equal to, यहाँ पे तो हमारा वन अपॉन रूट टू ही आएगा एंड इनटू ए सी की वैल्यू देखो दी है रूट एट, इसलिए यहाँ पे root eight, sorry root eight put कर लिया है, ठीक है, इतना समझा। नेक्स्ट यहाँ पे क्या हुआ है देखो, नेक्स्ट यहाँ पे क्या हुआ है, ये होगा वन अपॉन रूट टू ही रहेगा एंड इन टू यहाँ पे ये रूट एट है ना, इसको सॉल्व करके लिखा है two root two, because root eight क्या होता है, root eight is equal to two root two. अब आप बोलोगे कि ऐसे कैसे, रुको मैं एक्सप्लेन करती हूँ। देखो आप ये रूट एट को क्या लिख सकते हो, रूट एट को आप लिख सकते हो रूट फोर इंटू टू, क्योंकि एट को हम लोग स्प्लिट कर सकते हैं फोर इंटू टू में, and that is equal to ये जो स्क्वायर रूट है वो फोर को भी मिलेगा, ये जो स्क्वायर रूट है वो टू को भी मिलेगा। स्क्वायर रूट ऑफ फोर तो हो गया टू और स्क्वायर रूट ऑफ टू तो स्क्वायर रूट ऑफ टू ही रहेगा, इसलिए देखो रूट एट जो है वो टू रूट टू होता है, तो रूट एट के जगह पे लिख दिया टू रूट टू। अब देखो ये जो रूट टू है डिवाइड में और ये जो ऊपर रूट टू है वो तो कैंसिल आउट हो गया, और यहाँ पे क्या होगा one into two, one into two क्या होगा टू, यानी कि आंसर है हमारा टू। तो ये हमने एक्टिविटी को कंप्लीट कर दिया। जिसको थोड़ा सा भी डाउट लग रहा है ना कि अरे क्या हो गया कुछ पता ही नहीं चला, थोड़ा सा पीछे जाके फिर से देखो, ठीक है, थोड़ा सा प्लीज पीछे जाके फिर से देखना, पक्का समझेगा। बस यहाँ पे नेक्स्ट में क्या हुआ है, एसी की वैल्यू पुट हुई है दैट इज रूट एट, ठीक है, और रूट एट को क्या लिखा, टू रूट टू लिखा है। तो यहाँ पे क्या हो गया, वन Upon root two into root eight था, रूट एट क्या हो गया, टू रूट टू हो गया। तो ये root two root two cancel and one into two क्या हो जाएगा, टू, इसलिए फाइनल आंसर आया है टू। समझ में आया, ऐसे पूरा हुआ है। तो ये हमने क्वेश्चन नंबर फाइव तक कर लिया। इसमें आपने ज्योमेट्रिक मीन के रिलेटेड क्वेश्चंस देखे, पाइथागोरियन ट्रिपलेट के रिलेटेड क्वेश्चंस देखे, थर्टी सिक्सटी नाइनटी ट्रायंगल थ्योरम के रिलेटेड क्वेश्चंस देखे और forty five degree forty five degree ninety degree triangles के रिलेटेड क्वेश्चंस देखे। बहुत ही इंपॉर्टेंट थे पांचों क्वेश्चन। आई होप आपको जरूर समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम पूरा आगे का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर लो, अपने फ्रेंड्स लोग के साथ शेयर कर देना। टिल देन बाय एंड बच्चा टेक केयर।